Hello everyone, good morning and welcome back to bankingbasta the official YouTube channel. आज के सेशन में हम कवर करने वाले हैं October 5th वीक के important current affairs questions। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। और कल आपका S B I clerk mains examination भी है, तो उससे पहले आपको फर्स्ट वीक के, इससे पहले वाले वीक के क्वेश्चंस जरूर पढ़ के जाने चाहिए, क्योंकि हर साल आपका देखा गया है कि एक या दो दिन पहले के करंट अफेयर क्वेश्चंस ही आपसे पूछे जाते रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। Vigilance Awareness Week 2020 has been celebrated from which to which day? कब से कब तक मनाया गया हमारा सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2020? देखो, विजिलेंस अवेयरनेस वीक हमारा जो है स्टूडेंट्स वो ऑब्जर्व किया गया ट्वेंटी सेवेंथ अक्टूबर से सेकेंड नवंबर तक। Okay, so option number D is the right answer for this particular question. अच्छा, ये इस टाइम पीरियड में ही क्यों मनाया गया? Due to the birth anniversary of Sardar Vallabh Bhai Patel ji. ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का बर्थ एनिवर्सरी है, उसकी वजह से ट्वेंटी सेवन्थ अक्टूबर से लेकर सेकेंड नवंबर तक हम मनाते हैं क्या? विजिलेंस अवेयरनेस वीक। इसी के साथ में इसका जो थीम रहा है वो है सतर्क भारत समृद्ध भारत। आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन बन सकता है, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन हमारा जो है उसका हेडक्वार्टर कहाँ है? It's headquarter in New Delhi. और यहाँ के जो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, कमिश्नर हैं हमारे, उनका नाम क्या है? मिस्टर संजय कोठारी है। ओके, संजय कोठारी जो है वो हमारे विजिलेंस कमिश्नर हैं। चलिए मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Two plus two dialogue between India and US held in which city? देखो, अभी सब जानते हैं भारत और अमेरिका के बीच में टू प्लस टू वार्तालाप हुआ था, तो उसको किस शहर में आयोजित किया गया? इस क्वेश्चन के लिए आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है New Delhi. Option number C is the right answer here. यहाँ पर पार्टिसिपेट करने के लिए कौन आए थे अमेरिका से? वहाँ से आए हैं वहाँ के defence secretary and secretary of the state. वहाँ के डिफेंस सेक्रेटरी कौन है स्टूडेंट्स? उनका नाम है मार्क टी एस्पर, जो यहाँ पर आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। ही इज़ माइक पॉम्पियो, जो क्या है यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं। ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी। और यहाँ पर आपको ये जो दिखाई दे रहा है वो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर। ओके, सो ये टोटल, अ, जो two plus two dialogue India और अमेरिका के बीच में रहा, न्यू दिल्ली में हुआ, उसके एडिशन क्या था? It was third edition. चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नंदन Nandankanan zoological park located in which state? Nandankanan zoological park जो है वो कौन से स्टेट में स्थित है? इस क्वेश्चन को मैंने आपसे क्यों पूछा है, क्योंकि अभी रिसेंटली एक इनिशिएटिव लिया था नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क ने, जिसको नाम दिया गया था, एक कैंपेन इन्होंने जो शुरू किया था वो था adopt an animal campaign. Okay, so adopt an animal campaign इन्होंने शुरू किया इन ओडिशा भुवनेश्वर। ये कहाँ पर है जूलॉजिकल पार्क? ओडिशा भुवनेश्वर में है।
यहाँ पर क्या बताया गया कि आप किसी भी एक एनिमल को अडोप्ट कर सकते हो। सबसे ज़्यादा जो प्राइसिंग रखा गया वो 2.5 लाख रखा गया था एक एलिफेंट के लिए पर एनम। अगर आप किसी एनिमल को वहाँ पर अडोप्ट करते हैं तो उसके बदले आपको टैक्स में डिडक्शन भी मिलेगा, जो आपके टैक्स हैं वो कम काटे जाएंगे, ठीक है। तो ये एक ऑफर यहाँ पर प्रोवाइड किया गया था। तो डेफिनेटली क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है स्टैटिक अवेयरनेस में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है, Name the bank that has signed $1 billion loan agreement with the Japan, uh, the Japan Bank of International Cooperation, यानी JBIC के साथ में 1 बिलियन लोन अग्रीमेंट करने वाला जो बैंक है वो है हमारा State Bank of India. Option number B is the right answer here. ये लोन अग्रीमेंट क्यों किया गया है? क्योंकि अभी हमारी जो जापानीज कार कंपनीज हैं वो इंडिया में सेटअप की जाएंगी और ये प्रमोट करेंगी मेक इन इंडिया को। Okay, so make in India को ये प्रमोट करने वाली है, इसीलिए ये पूरा एक अग्रीमेंट यहाँ पर कर दिया गया है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चेयरमैन जो है उनका नाम है Dinesh Kumar Khara. State Bank of India का एस्टेब्लिशमेंट फर्स्ट जुलाई 1955 में हुआ था, ठीक है। इसी के साथ में ये जो पूरा, अ, इनिशिएटिव है, ये जो पूरा लोन अग्रीमेंट है, ये प्रमोट करने के लिए है मेक इन इंडिया को। Dussehra festival mainly famous for the Jamboo Savari was celebrated in which state? देखो दशहरा फेस्टिवल हम सब जानते हैं ऑल ओवर इंडिया सेलिब्रेट किया गया, लेकिन पर्टिकुलरली कौन से ऐसे स्टेट में ये फेमस है जहाँ पर जम्बू सव-, सवारी की जाती है? तो ये है देखो मैसूर का दशहरा फेस्टिवल सबसे ज़्यादा फेमस है और जो कहाँ पर है students, it is in Karnataka. Option number B यहाँ से हमारा राइट आंसर है। ये आप इमेज देख सकते हो, यहाँ पर जम्बू सवारी यानी हाथी की सवारी की जाती है। सो मैसूर कर्नाटका का फेमस है Dussehra festival. Next one here is Alpha Conde has been appointed as the president of which country? Alpha Conde जो हैं उनको बनाया गया है प्रेसिडेंट, कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट वो बन गए हैं? यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स वो है Guinea. Option number D is the right answer here. And उनका इमेज जो है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अल्फा कॉन्ड जो है वो अपॉइंट हो गए हैं प्रेसिडेंट ऑफ गिनी। गिनी की कैपिटल जो है वो कोनेक्री है and the currency is franc. I hope this thing is clear to you. इसी के अलावा देखो सेशल्स जो है वहाँ के प्रेसिडेंट कौन बन गए हैं? वविल राम, अ, कलावन बन गए हैं और वो वहाँ के जो, अ, कैपिटल है वो क्या है? विक्टोरिया है। सेशल्स के कैपिटल विक्टोरिया है एंड करेंसी इज रूपी। दोनों ही अपॉइंटमेंट आप पढ़ के जाएंगे, सेशल्स एंड गिनी वाली। Next one is who has been appointed as the MD and the CEO of HDFC Bank? HDFC Bank की, अ, सो यहाँ पर चेयरमैन आएगा। HDFC Bank के जो चेयरमैन थे वो कौन थे? अ, आदित्य पुरी जी थे, लेकिन उनको रिप्लेस करके जो नए चेयरमैन बन गए हैं उनका नाम क्या है? शशिधर जगदीशन जो है वो नए चेयरमैन बन गए हैं HDFC Bank के। Option number C is the right answer here. I hope all these things are clear to you. अच्छा, इसके अलावा HDFC Bank जो है उसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। We understand your world is the theme of HDFC Bank, या टैगलाइन आप बोल सकते हैं।
Next question is which which company top the Forbes list of world's best employer 2020? अगर सबसे अच्छे बेस्ट एम्प्लॉयर की यहाँ पर बात की जाए ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो आप क्या मानते हैं कौन सी ऐसी कंपनी है जो इसको टॉप कर सकती है? So the right answer for this question is Samsung. Samsung को मिल गया है ये title of the Forbes top list of the world's best employer. ठीक है, अगर नंबर वन पर बात करें तो सैमसंग है, नंबर टू पर बात करें तो Amazon is on the number two position, IBM is on the number three position and on the number fourth position it is Microsoft. Microsoft जो है फोर्थ पोजीशन पर है। अगर हम इंडिया में बात करें बेस्ट एम्प्लॉयर की तो ऑल ओवर प्राइवेट कंपनीज में हम देखें तो एच सी एल जो है वो थर्टीएथ पोजीशन पर है all over India, thirtieth position पर all over the world, but India में टॉप पोजीशन पर है। अगर हम बैंक की बात कर दें तो टॉप पोजीशन पर H D F C bank है। अगर हम पी एस यू की बात करें तो पी एस यू में इंडिया में एन टी पी सी जो है वो टॉप पोजीशन पर है। Okay students, so these are some of the facts related to this particular question. Next question आपका है Srisailam hydro power plant is located in which state? Again static awareness का क्वेश्चन है। आप सब जानते हैं श्रीशैलम हाइड्रो पावर प्लांट जो है उसमें काफ़ी फायर हो गई थी, फायर वहाँ पर लग गई थी जिसकी वजह से कुछ लोगों की जान भी चली गई थी, लेकिन अभी उसको दोबारा से स्टार्ट किया गया है, दोबारा से लॉन्च किया गया है। लॉन्च करने वाले पर्सन जो है वो हमारे एनर्जी मिनिस्टर हैं जिनका नाम जी जगदीश रेड्डी हैं और लॉन्च कहाँ पर किया गया है? इन तेलंगाना। ठीक है, तेलंगाना जो है वहाँ पर Srisailam hydro power plant located है। टेंथ क्वेश्चन आपके लिए है, name the bank that has shut down its operations in Sri Lanka. ठीक है, श्रीलंका में अपने ऑपरेशंस बंद कर दिए हैं, लेकिन किस बैंक ने अपने ऑपरेशंस बंद किए हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ऐसा करने वाला हमारा जो बैंक है वो आई सी आई सी आई बैंक है। Its headquarter is in Mumbai और यहाँ के जो चीफ हैं उनका नाम क्या है? संदीप बख्शी हैं। I hope यहाँ पर 10 में से 10 क्वेश्चंस आपके ठीक हुए होंगे। इसमें से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कोई ना कोई क्वेश्चन आपसे डेफिनेटली एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा। Next question is national unity day, Ekta Diwas जो है वो किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? स्टूडेंट्स हमारा जो एकता दिवस है हम मनाते हैं थर्टी फर्स्ट ऑफ October को, और साथ में ही ये क्या है, ये हमारा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है। ठीक है, यूनिटी स्टैचू जो है हमारा आप देख सकते हैं ये कहाँ पर है, गुजरात में है। नेशनल यूनिटी डे मनाया जाता है birth anniversary of Sardar Vallabh Bhai Patel ji की। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की बर्थ एनिवर्सरी में हम नेशनल यूनिटी डे यानी राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं। It was one, it will be one forty fifth birth anniversary of Sardar Vallabh Bhai Patel. Okay, so next and final question for you is World Bank has sanction rupees three crore for sand dune park in which state? कौन से स्टेट के सैंड ड्यून पार्क के लिए तीन करोड़ का अमाउंट देने वाला है World Bank? So the right answer for this question is Goa. ठीक है, गोवा में बनने वाला है sand dune park. So the right answer for this question will be Goa. तो ये आज के सेशन का आपका फाइनल क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन जो है वो आपके लिए होमवर्क है जिसको आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे किसका राइट आंसर क्या हो सकता है।
कौन सा ऐसा स्टेट या यूनियन टेरिटरी है जिसने रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ कैंपेन शुरू किया है ताकि आप रेड लाइट्स पर अपना जो इग्निशन इंजन है उसको बंद रखें ताकि पोल्यूशन जो है उसका लेवल कम हो पाए? क्या मानते हैं आप अभी पोल्यूशन का लेवल सबसे ज़्यादा कहाँ पर बढ़ रहा है? सो, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। I hope this session will help you. Thank you so much students and have a good day and all the best for your SBI clerk mains examination.